माइ यूटूब फैमली, कैसे आप सब लोग, I hope, सब लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वास्थ होंगे, मस्थ होंगे, अपनी फैमली के साथ इंजॉय कर दोंगे आज हम लोग ना एक ऐसी चीज बनाएंगे एक ऐसी चीज लाएं हैं हम जो बस आप उसको यूज करेंगे ना तो बस वह वह करते ही रहेंगे वैसे ये मार्केट में बहुत तेजी से इस समय मिल रहा है और सब लोग यूज भी कर रहे हैं लेकिन मैं एक हाउस वाइफ हूँ और मुझे नैचरल चीजें ज्यादा पसंद है हाउस वैफ वैसे भी सोसी है ना हर चीज घर में ही प्रेपेर हो जाए तो वो ज़ादा अच्छा है तो मैंने सोचा मैं भी घर में प्रेपेर करती हूँ तो आप सोच रहोंगे इसी क्या चीज है तो यहाँ पे मैं बनाने जारी हूँ आज विटामिन C सिरम तो इसके लिए मैंने लिया है बदाम का तेल यानी आमंड ओयल इसको मैंने काँच के कप में डाला है आपके गर में बॉल हो तो बॉल में भी डाल सकते हैं आप लेकिन बरतन काँच का ही होना चाहिए और इसमें मैंने लिया है लेमन तो लेमन का जूस नहीं लियाना है इसका छिलका लेना है और इसको मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है देखिए इस तरह से कुछ आप औरेंज का भी पील ले सकते हैं लेकिन मैंने लेमन का लिया है और इसको अभी हम डबल बॉलर मेथट से पकाएंगे तो देखिए मैंने उस आमंड ओल में नीमू का छिलका डाल लिया है और इसको मैंने पानी चड़ा दिया था पहले से ही तो वो गरम हो चुका है पानी और इसको मीडियम फ्लेम पे ही पकाएंगे और ज्यादा नहीं इसको पकाना है इसको सिर्फ चार से पांच मि डिखाएगे और यह रेडी हो जाएगा बन के तो देखें यह में बन चुका है और इसमें एक चीज का और आपको ध्यान रखना है कि आपको इसमें स्टील या किसी और चीज का यूज नहीं करना है आपको लकडी का ही यूज करना यानि लकडी का अगर आपके पर स्पैचुला हो तो उससे आप करें या इस तरह का कुछ हो कुछ भी हो आपक ready हो गया है इसको ठंडा करते हैं फिर आपको दिखाते हैं कि आगे क्या करना है तो मैंने यहाँ पे देखिये ली है काँच की bottle यानि ये पूरा process आपको काँच के ही बरतन में करना है इस्टील या किसी और बरतन का यूज नहीं करना है तो देखिए मैंने इसको completely पूरा इसमें डाल लिया है ठंडा होने के बाद और इसको फिर आप किसी चीज से आप इसको wrap कर लेंगे तो आप सबसे अच्छा है कि आप foil paper का use करें तो मैंने भी उसी का use किया है और इसको देखिए कस के टैप लगा दीजेगा और बस मैंने इसको देखिए wrap कर लिया है और फिर इसको दो दिन के लिए ऐसे ही बंद रखना है अगर आपके पास dark color की bottle हो काँच की तो उसमें ज़्यादा अच्छा है मेरे पास नहीं थी तो मैंने इस तरह कर लिया अगर आपके पास हो तो बहुत अच्छी बात है तो बस इसको ऐसे wrap करके दो दिन छोड़ देंगे और ये देखिए मेरे दो दिन हो चुके हैं और मैंने इसको ऐसे ही रख दिया हुआ था ये देखिए हमारा vitamin C serum ready हो गया है अब आगे बताते हैं आपको क्या करना है तो आप ऐसी कोई bottle हो उसमें आप डाल के रख सकते हैं जो drop पाली होती है otherwise आप ऐसे भी रख सकते हैं इसको तो मेरे पास थी तो मैंने use कर लिया है तो जो इसका छिलका था नीमू का उसको मैंने नहीं लिया है सिर्फ oil लिया है और ये देखिए सारा इसमें जो vitamins होते हैं वो सब कुछ इस oil में आ चुका है अगर आपके पास हो तो आप इसमें facial capsule जो आते हैं वो दो डाल सकते हैं और नहीं है तो कोई बात नहीं आप ऐसे भी इसका use कर सकते हैं और इसका night में ही use करें और ये देखिए हमारा बन के ready हो गया है vitamin C serum आपको हम दिखाते हैं अपने hand पे use करके इसके result बहुत गजब के हैं इसको आप रोज रात में जरूर यूज़ करें और skin बिलकुल brightening spotless हो जाएगी धीरे धीरे तो बस ऐसे ही आप भी try करिए तो देखा अपने कैसे बन सकता है हमारे घर में ही vitamin C serum हमें बाहर लेने या बाहर इतने महंगे महंगे जो serum मिलते है vitamin C के उनको ना use करके हम घर में बनाके आसानी से अप यूज़ कर सकते हैं और result आप खुद देखके हैरान हो जाएंगे आप मुझे देख सकते हैं मैंने कोई भी makeup नहीं किया सिर्फ lipstick के लावा क्योंकि आप भी देखते हैं कि जब तक manageable तरीके से नहीं आएंगे तब तक आप वीडियो देखते नहीं है तो ऐसा नहीं है आप वीडियो देखा करिए और makeup करना मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है मुझे हाँ natural चीजें यूज़ करना उसी से मेरे face को glowing बनाना फेर बनाना ज्यादा अच्छा लगता है तो मैं उनीका यूज़ करती हूँ और आप देख सकते हैं मैंने इसको 6 दिन से यूज़ कर रही हूँ मैं इसे और मेरे skin पर कुछ भी नहीं है आप glow देख सकते हैं तो आप भी इसे यूज़ करें घर पर बनाएं और यूज़ करें बाहर उतने पैसे इंवेस्ट करने से अच्छा है जब जो चीज हमें घर में आसानी से बन सकती है आसानी से हम बना के यूज़ कर सकते हैं और housewife है तो housewife थोड़ा तो conscious होती है हर चीज़ के लिए तो ये housewife के लिए girls के लिए सब ही के लिए दे कि पैसे फालतु किसी के नहीं होते हैं कोई नहीं सोचता कि हम फालतु में पैसे अपने डालें तो इससे अच्छा है आप अपने घर में बनाएं और आपको पता है मैंने क्या यूज़ किया है आप इसमें orange का भी छिलका यूज़ कर सकते हैं इस समय मुझे नहीं मिल रहा था तो मैंने lemon का भी यूज़ किया लिया है दोनों के benefit बहुत अच्छे हैं दोनों अपनी अपनी जगा में बहुत अच्छे हैं इसमें भी vitamin C होता है तो आप भी इसको घर पर बनाए और use करिए तो I hope मेरा वीडियो मैं आसा करती हूँ कि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा हो तो like share कर दीजेगा चैनल पे नए हैं तो subscribe कर दीजेगा अगर पहले से हैं तो खोब सारा प्यार देते रहे हम ऐ ऐसे ही आपके लिए अच्छे अच्छे अपने experience और कुछ आपके experience लेके आते रहेंगे तब तक के लिए बाई thank you for watching